पेपर आर्टिकल 89 की बजाय आर्टिकल 88 में जो ना लॉक करवा सकते हैं। आप अपनी कंपनी के अंदर अपना कॉन्ट्रैक्ट लगा के एज आ एम्प्लॉय अपने आप को डिक्लेयर करके एक सैलरी ले रहे हैं अपनी। Assalam o Alaikum जी, welcome back to my channel Shahbaz Cheema Vlogs। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ, मज़े में आपकी दुआओं से। जी आज की वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं वो बिजनेसमैन जो पुर्तगाल में बिजनेस करना चाहते हैं, बस वो डरते हैं कि अगर हमने अपने जो documents हैं वो आर्टिकल 89 में जमा करवाए तो हमारा प्रोसेस लंबा हो जाएगा। तो इस वीडियो को आपने लाजमी पूरा देखना है। इसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं किस तरह बिजनेस अपना स्टार्ट करके अपने पेपर आर्टिकल 89 की बजाय आर्टिकल 88 में जो ना लॉक करवा सकते हैं। वीडियो कंटिन्यू करने से पहले सबसे रिक्वेस्ट है, भाई का चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए। इंस्टाग्राम पर जो लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। कोई भी हेल्प चाहिए हो फाइल, फाइल लॉक से रिलेटेड, डॉक्यूमेंटेशन या बिजनेस सेटअप से रिलेटेड, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सेकंड चैनल है भाई का लाइव विद शहबाज, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, स्क्रीन पर भी नेम आ रहा है, तो आ, उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपकी सपोर्ट से ही हमारी हौसला अफजाई होती है और हमारा भी दिल करता है फिर हम और अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए बनाएं। अच्छा जी, डिस्कस करते हैं आज का जो टॉपिक है हमारा कि आप बिज़नेस किस तरह स्टार्ट करके आर्टिकल 89 के बजाय अपनी फ़ाइल जो आर्टिकल 88 में आ, जमा करवा सकते हैं। जब भी हम पहले फर्स्ट ऑफ ऑल जब पुर्तगाल में आते हैं तो जो हमारे अजीज़ अकारिब हैं या जो हमारे दोस्त हैं या कोई भी जान पहचान वाले लोग हैं, वो हमें सबसे पहले डराते हैं कि अपने नाम में बिज़नेस ना करना, तुम्हारा कार्ड बहुत लेट हो जाएगा, किसी और के नाम पे स्टार्ट करो, फिर उसके नाम आप अपना कॉन्ट्रैक्ट लगा लेना, जब तुम्हारा कार्ड आ जाएगा तो अपना बिज़नेस अपने नाम पे ट्रांसफ़र कर लेना। ये वाली गलती तो आपने बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि हम, हम भी कर चुके थे जब स्टार्टिंग में आए तो बहुत बड़ा लॉस हुआ था और सब कुछ हाथ से चला गया था। वो क्या होता है कि लोगों के दिल में ना लालच आ जाती है तो वो आ, आपको जो ना किक आउट कर देते हैं। ये तो गलती आपने नहीं करनी। आ, अगर छः महीने एक्स्ट्रा लग भी रहे हैं तो कोई मसला नहीं है, आपका फ़ायदा ये है कि आप बिज़नेस स्टैब्लिश कर रहे हैं इस कंट्री के अंदर। लेकिन हम आपको उसका भी हल बताने वाले हैं कि आप किस तरह अपने आर्टिकल, अगर आप डर रहे हैं, आपका जो माइंड है वो आपका सेटिस्फाइड नहीं है, आपको अंदरूनी अपनी सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही, तो उसका हल भी है आपके पास। ये ऐसी चीज़ें आपको कोई भी नहीं बताएगा मेरे ख्याल में, ना ही किसी ने इस तरह की वीडियोस बनाई हैं। अच्छा जी, आ, जब आप पुर्तगाल में आते हैं तो आप सबसे पहले अपने कंपनी फॉर्मेशन करनी होती है, कोई भी अपना डिसाइड करना होता है बिज़नेस, आपने कौन सा शॉप खोलनी है, रेस्टोरेंट खोलना है या टैक्सी कंपनी, कोई भी ए बी सी, कोई भी अपने बिज़नेस है या मोबाइल शॉप, कोई भी आप खोलना चाहें, पहले तो आपने वो डिसाइड करनी है। और डिसाइड कर लिया आपने, उसके बाद जो सेकंड स्टेप है वो आपने कंपनी अपने नाम पे स्टार्ट करनी है, ठीक है। किसी के नाम पे स्टार्ट आपने बिल्कुल नहीं करनी। कंपनी स्टार्ट होगी, बैंक अकाउंट ओपन हो गया, बिजनेस रन स्टार्ट, स्टार्ट हो गया, ठीक है, आप चलाना शुरू कर दिया बिजनेस आपने। आप अपने बिजनेस के अंदर ही अपना जॉब का कॉन्ट्रैक्ट लगा सकते हैं, ठीक है, आप अपना टैक्स पे कर सकते हैं। वैसे आप जब बिज़नेस ओपन करते हैं, जब एक्टिविटी ओपन होती है आपकी, तो आप एक साल के लिए टैक्स फ्री हो जाते हैं। लेकिन जब आप अपनी ही कंपनी के अंदर जब अपना कॉन्ट्रैक्ट लगाते हैं एज ए एम्प्लॉय, तो आप अपना टैक्स पे कर सकते हैं। देखिए, अगर मैं बिजनेसमैन हूँ, मेरी अपनी कंपनी है, लेकिन मैं फिर भी टैक्स पे कर रहा हूँ, क्यों? मुझे पता है टैक्स के बेनिफिट्स हैं, मैं कल को बहुत सारे बेनिफिट्स ले सकता हूँ, गवर्नमेंट से भी ले सकता हूँ, मुझे अगर किसी और कंट्री के वीज़े अप्लाई करने हैं या कुछ भी करना है, फैमिली को बुलाना है या फैमिली को मेडिकल में या इस तरह की चीज़ों में टैक्स की बेस के ऊपर आपको बड़े बेनिफिट्स मिलते हैं। तो मैं अपना, क्योंकि अगर मैं ओनर हूँ कंपनी का तो ऑफकोर्स मेरी इनकम भी है ना, मैं भी कोई अपनी कंपनी से कुछ सैलरी ले रहा हूँ ना अपने अपने ज़ाती अखराजात के लिए, अपने खर्चे के लिए, तो वो आप अपना जॉब कॉन्ट्रैक्ट लगा के अपने अपनी ज़ात के लिए जो पैसे अपने बिजनेस से निकालते हैं मंथली अपने फ़िक्स किए होते हैं, हज़ार यूरो, सात सौ यूरो, आठ सौ यूरो, जितना भी वट एवर आप रखना चाहें, तो आप वो अपने नाम पे कॉन्ट्रैक्ट लगा के आप सोशल को टैक्स पे कर सकते हैं, ठीक है। ये लीगल है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। आप जब फिर जब आप कॉन्ट्रैक्ट अपने अपनी कंपनी के अंदर अपना कॉन्ट्रैक्ट लगा लेते हैं तो आप उस बिहाफ पे आप आर्टिकल 88 में अपने जो documents हैं वो सबमिट करवा सकते हैं, ठीक है। तो अंडरस्टूड सी बात है, जब आपके आप आर्टिकल 88 के थ्रू आप अपना एप्लीकेशन दे रहे हैं टीआरसी के लिए, तो आप जब उधर जाएंगे तो आपके पास जॉब कॉन्ट्रैक्ट भी होगा, चाहे वो आपकी कंपनी का है, उनको कौन जॉब कॉन्ट्रैक्ट चाहिए और टैक्स चाहिए सेफ वालों को, आपके पास जॉब कॉन्ट्रैक्ट भी होगा जो आर्टिकल 88 के लिए रिक्वायरमेंट है, आपकी सैलरी स्लिप्स भी होंगी, आपकी डिक्लेरेशन भी होगी, सब कुछ होगा। उससे कई लोगों का ये दिमाग में होता है कि हम अगर कंपनी खोलेंगे, बिज़नेस करेंगे तो हमारा वो अफेक्ट करेगी हमारी फ़ाइल के ऊपर। भाई ऐसा बिल्कुल नहीं होता, बिल्कुल जाहलों वाली और अनपढ़ों वाली बात है। आप अगर आपको मेरी बात पे भी यकीन नहीं आ रहा, आप खुद लॉयर के पास भी जाकर कंफर्म कर सकते हैं। बेहतर है किसी अकाउंटेंट के पास जाएं, क्योंकि यहाँ पे आपको बिज़नेस करना है तो अकाउंटेंट तो चाहिए। वो अकाउंटेंट आपको बता देगा कि आप अपनी कंपनी के अंदर एज आ एम्प्लॉय किस तरह टैक्स पे कर सकते हैं और आप सोशल सिक्योरिटी से बेनिफिट्स ले सकते हैं, ठीक है। लीगलाइज है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग वैसे डराते हैं कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, कुछ नहीं। सिर्फ यहाँ की गवर्नमेंट को टैक्स चाहिए, वो चाहे किस तरह मर्जी आप पे कर दें। तो ये लीगल है कि आप अपनी कंपनी के अंदर अपना कॉन्ट्रैक्ट लगा के एज आ एम्प्लॉय अपने आप को डिक्लेयर करके एक सैलरी ले रहे हैं अपनी, और आप उस पर टैक्स पे कर रहे हैं। ऑफकोर्स आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ये थी जी आज की अपडेट एक छोटी सी कि आर्टिकल 89 से आप बच के आर्टिकल 88 में किस तरह अपने documents सबमिट करवा सकते हैं और बिज़नेस करते हुए आप अपना टीआरसी कार्ड ले सकते हैं। मेरे ख्याल से तो ये सिर्फ अपने आपके दिमाग को सेट करने वाली बात है कि दोनों का process time period same है, कोई एक्स्ट्रा नहीं होता। मार्केट में बहुत से लोग बैठे हैं जो आपको गलत गाइड करेंगे, नई नई कहानियाँ सुनाएंगे, उनका अपना कोई एक्सपीरियंस नहीं होता इस चीज़ के ऊपर, ठीक है। लेकिन वो आपको वो बढ़ चढ़ा के बातें, मेरी वीडियोस भी देख के लोग बड़ा कहते हैं जी ये क्या है वो, भाई मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, ठीक है। और कई लोग करते हैं जी ये क्या वीडियोस बनाता है, ये ऐसा करता है, वो वैसा करता है, लेकिन ये रियलिटी बेस पे वीडियोस होती हैं। अगर आपको नहीं पता तो भाई ये फिर आपके पास नॉलेज नहीं है, ठीक है। स्टडीज़ करें इस चीज़ के बारे में, उसके बाद डिसीजन लें। बेहतर यही है आप अकाउंटेंट के पास जाएं और लॉयर के पास जाएं। अकाउंटेंट भी आपको अच्छी एडवाइस देगा, वकील भी अच्छी एडवाइस देगा। बाकी ये भी दुआओं में याद रखिएगा। कोई हेल्प चाहिए हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे आप मैसेज कर सकते हैं, वहाँ मैं आपको ज़रूर आंसर करूँगा। मिलते हैं नई नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। नमाज़ पढ़े, अपने लिए भी दुआ करें, भाई के लिए भी दुआ कर दे। अल्लाह ताला हमारी मुश्किलात को आसान करें जी। अल्लाह हाफिज़।